बिहारी बिजोड के आज के सेग्मेंट में बात एक ऐसे बिहारी के बारे में जिन्होंने आपको समाज के सामने ऐसे प्रस्तुत किया कि वह आज अमर हो गए इस ब्यक्ति का कार्ज और इनकी मेहनाच इतना बड़ा था कि वह किसी आम ब्यक्ति के बूते की बात नहीं थी जिसरत्मांधी के बारे में दिसरत्मांधी का जर्म बिहार के गया जिले के गहला और गाउं में हुआ था वो भी एक गरीब परिवार में उनका गाउं बहुत ही पिछ़ड़ा हुआ था उनके गाउं में मुलभूत सुविधाय जैसे की बिजली और पानी की समस्या आम थी लोगों को बजार जाने के लिए भी पहार पार करके जाना पड़ता था उसमें दिसार मांदी के परिवार के लिए एक वक्त का खाना भी मुश्किल था यानि कि गरीवी का यहां आलम था, दिस रुखमांजी का बाल बिबा हुआ था उनके गाउं में ना तो बिजले थी और ना ही पानी जिसके कारण लोगों को काफी परिशानी का सामना करना पड़ा था इस दोरान अगर है कोई भी व्यक्ति बीमार होता तो उसे अस्पताल ले जाने के लिए पहाड पार करके सहर जाना पड़ता था तब जाकर उचित इलाज हो पाता था ऐसे में जीवन से जूरी अर छोटी से बड़ी चीज़ों के लिए उन्हें गाउं से बजीर गंच जो बाजार है वो जाना पड़ता था लेकिन यहां भी जाने के लिए उन्हें एक पहाड पार ही करना पड़ता था कई मेडिया रिपोर्ट की माने तो उस समय दसरस्मांजी के पूरवजों ने जमिदारों के यहां काम करते थे कहा तो यह भी जा रहा है कि पहले से कोई कर्ज था जिसे दसरस्मांजी के परिवार के लोगों ने पूरा नहीं किया था जिसके कारण वे जमीदार के यहां काम करते थे लेकिन जब दसरस्मान जी को जमीदार के यहां काम करने की बारी आई तो वो घर से भाग गया और धनवाद चले गया यहां जाकर उन्होंने कोईला खादान में काम करना सुरू किया और वे उधर लगबग साथ सालों तक रहे, साथ साल के बाद जब उन्हें अपने गाउं की आद आई तो वो एक बार फिर से अपने गाउं की ओर चल निकले और यहां आने के बाद उन्हें कोई बड़ा बदाब नहीं दिखा, भले किही तरह लगबग चीजें चल रही थी, इस दवरान उनकी मा का दिधन हो गया था, वे अपने पिता के साथ काम पर रहने लगे और पिता की सेवा करने लगे, धनवाद से अपने घर बापस आने के बाद दसरशमान जी को फालगुनी नाम की एक लड़गी से प्यार हो गया था, दोनों एक गुसरे को प्यार करने लगे थे, बात के दिनों में दोनों की जिन्दगी अच्छी चल रही थी, लेकिन इस हरसते खेलते परवार के लिए किसी की निजर पड़ गई, एक दिन खालगुनी अपने दसरशमान जी के लिए खाना लेकर जा रही थी, तभी पहार पर उनका प्यर फिसल गया और वा ज जब उन्हें अस्पताल ले जाया गया तब फालगुनी की राष्टे में ही जान जा चुकी थी इस घट्ना के बाद दस्वत मांजी पूरी तरह से तूट गए उन्हें लगने लगा कि जिन्दगी में अब है ही किया हाला कि इस समय तक उन्हें तोनों के दो बच्चे थे जिस पहाड से फालगुनी गिरी थी उसे पहाड को दस्वत मांजी ने तोड़ने का फैसला कर लिया ताकि आने वाले दिनों में किसी दूसरे ब्यक्ति को फरिसानी का सामना ना करना पड़े हाला कि साल 1960 में छेनी और हथावडी से पहाड काटने के इन्होंने शुरुआत कर दी तब उन्हें लोग पागल कहते थे एक दस्रत मांजी लोगों के ताने से हार नहीं माना और वे लगातार पहाड को कारते रहे इसी दरौन गाउं में अकाल पड़ा इसे में अपनी अजीवगा के लिए उन्होंने अपना गाउं छोड़ दिया लेकिन पहाड तोड़ने से कभी पीछे नहीं हटे यह हुआ समय था जब देश में अपातकाल जैसे हालात थे यानि कि उस समय उन्हें से 75 में इंद्रा गांधी बिहार आई थी वह जिस मंच से भासन दे रही थी वह मंच तूट गया था उस मंच को दस्रत मांजी नहीं संभाला था जिसके बाद इंद पॉपलर हो गए थे तब जमिंदार ने उनसे साधे कागज पर बोठे का निसान लगवा लिया था कि हम इस पूरे इलाके में सड़क बनवाएंगे और जमिंदार ने सड़क बनवाने के नाम पर 25 लाख रूपी सरकार से निकलवा लिये जब यह बाद की जनकारी दसरत मां पर जमिरी तो वे कापिक गुस्ते में और उसकी सिकायत करने के लिए दिल्ली जाने का मन बना लिया लेकिन उस समय उनके पैगेट में इतने पैसे नहीं थे कि वे ट्रेन में रिजरवेशन करवा कर यह दावरा कर सके यानि कि दिल्ली जा सके इस दावरान की एक घटना का जाता है जिसमें यह बताया जाता है कि दस्रत्मांधी जब ट्रेन से जा रहे थी तो पैसे नहीं होने की कारण उन्हें ट्रेन से उतार दिया गया लेकिन पैदल ही दिल्ली चले गए उस दरवान देश में इमर्जनसी था ऐसे में पूरे में यानि कि पूरे प्रदेश कहल सब जगह जड़ब जैसे हालात थे ऐसे में पुलिस ने दसरत मांजी को अधान मंतिरी से मिलने से मना कर दिया और वे बिना मिले ही दिल्ली से बिहार बापास आ गए उनके सारी उमीदों पर पानी फिर गया उनका अब पहार तोड़ने का भी इरादा कमजोर होता जा रहा था लेकिन उनके साथ अब कई लोग जूडने लगे थे उनकी हिमत अब धीरे धीरे पहार तोड़ने के प्रती बरने लगी लेकिन इधर जमीदार दसरत है और उनके साथ के लोगों को गरफतार करवा देता है लेकिन दसरत को इस दोरान साथ मिला एक पदरकार का जिसने जेल म बिरोध करना सुरू कर दिया जिसके बाद दसरतमांदी को छोड़ दिया गया इसके बाद के लगतार पहार तोड़ते रहे इनके साथ और भी लोग जूड़ते रहे एक दिन आही गया जब दसरतमांदी ने उस पहार का सीना चीर दिया और एक रास्ता बना दिया दसरतमांद और करीब एक महीने से ज्यादा समय इस पूरे रोड को बनाने में लगता जिसे दसरजमांधी ने अपने हाथों से पहार को काट कर एक रास्ता बना दिया उन्होंने इस रोड को बनाने में 22 साल का एक लंबा बक्त लगा लेकिन उन्होंने दिखाया इंसान अगर चाह ले तो कुछ भी कर सकता है इसी सड़क पर जाने के बाद से दसरजमांधी के घर से सहर की दूरी 70 किलो मीटर कम हो गई दसरजमांधी को उनके कारज के लिए सही पहचान नितीज कुमार के मुख मंतरी बनने के बाद मिली जब नितीज कुमार ने साल 2006 में बिहार के मुख मंतरी थे उसी दरान दरसरच मांझी दिखाई दिये । तो मैंने कूरसी छोड़ दी और मैंने कहा कि आप मीडियास की लोगों से अपने संघर्ष के दिनों को बारे में बताएं। दरसरच मांञे ने मीडियास सब आत करते हुए कहा कि मैं अपने बुलंद हाऊसले और मुझे जो भी आता था उसके दम पर मैं मेहनत करता रहा। मेरा एक ही मंत्र है अपनी धून में लगे रहो, अपने काम को करते रहो, चीजे मिले ना मिले इसकी परवाह मत करो कि उनकी हर रात के बाद दीन तो आता ही है। चटानों सा बुलंद हाऊसला वाला यहीं इनसान 17 अगस्त 2007 को 73 साल की उम्र में इस दुनिया को अलविदा कह गया। उन्होंने जिल्ली के एम्स में आखरी सांस ली, वे चाहते थे कि उनकी इस कहानी से दूसरी लोग भी खुब परवावित हों और आगे बढ़ें। उन्हें के निदन के बाद बिहार सकार ने राजज में सोक की घोशना कर दे थी, जिस पत का उन्होंने निर्मान किया था, साल 2011 में उसे दसरत मांजी पत का नाम दिया गया। दसरत मांजी को गरीबों का सहां जहां कहा जाता है, दसरत मांजी की जीवनी हमेशा सिच्छा देती है और आने वाले पिडियों को इस महान लोगों के बारे में सिखनी चाहिए, पढ़नी चाहिए और जाननी चाहिए, दसरत मांजी को मौन्टेन मैं के नाम से भी जाना जा प्रभावित करती है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं